हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज हम बनाएँगे custard cookies. बहुत ही आसान रेसिपी है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
Custard cookies बनाने के लिए हाफ़ कप मैदा और चौथाई कप के करीब ले लीजिए इसमें कस्टर्ड पाउडर। एक टेबल स्पून milkpowder डाल दीजिए। साथ में डाल दीजिए दो चुटकी के करीब इसमें नमक। नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। शुगर पाउडर या फिर देसी खांड दो बड़ी चम्मच। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक टेबल स्पून इसमें ऑयल डाल दीजिए। अब डाल दीजिए इसमें बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। दोनों का ratio one fourth is to half का है। थोड़ी सी यहाँ पर इलायची पाउडर डाल दीजिए। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सभी इंग्रेडिएंट्स हमने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी को धीरे धीरे करके डालेंगे और इसका डो तैयार कर लेंगे। इसका जो डो तैयार करते हैं बहुत ज़्यादा ना तो सख्त होता है ना ज़्यादा ढीला होता है, बीच का डो तैयार होता है और इसको जो हम गूँथेंगे वो अच्छे से नहीं गूँथेंगे, जस्ट इसकी बाइंडिंग करनी है। तो हमारा डो कुछ इस तरीके से तैयार हो जाएगा, ये देखिए। तो अब कुकी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इसे बेलनाकार कर लेते हैं क्योंकि हमें इसकी छोटी छोटी लोई तैयार करनी है। इसके लिए हम चाकू से इसके पतले पतले कट लगाएँगे। कट लगाने के बाद आपको अंदाज़ा हो ही जाएगा कि कितनी कुकीज़ बनकर तैयार होंगी। यदि आपको ज़्यादा मात्रा में बनाना है तो आप सारी सामग्री को ज़्यादा मात्रा में ले सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा फ्लैट कर कर हम बेलन की सहायता से बेल लेंगे और चाकू से स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप दे देंगे, कुछ इस तरह से। तो ये देखिए, बिना सांचे के ही काफ़ी बढ़िया हमारी शेप बनकर तैयार हो गई है। तो आपको ये भी नहीं कि हमारे पास कुकी कटर नहीं है, आप इसके बिना भी बहुत अच्छी कुकी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब इसके ऊपर किसी भी चीज़ से आप डिज़ाइन दे सकते हैं, या तो चम्मच से दे सकते हैं या कोई भी डिज़ाइन वाली चीज़ से इसे दबाकर इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं, जिस तरीके से मैं बना रही हूँ। इसके ऊपर आप कोई भी ड्राई फ्रूट छिड़क दीजिए, जैसे मैंने इसमें बादाम की कतरन और पिस्ते की कतरन डाली है। थोड़ा सा प्रेस कर देंगे जिससे बेक करते समय यहाँ निकले नहीं। और देखिए कुकी को हमारी कुछ इस तरह से बनकर तैयार होंगी, लेकिन इसे अभी बेक करना बाकी है। तो प्री हीट ओवन में 180 डिग्री सेल्सियस पर लगभग 10 मिनट इसे बेक करेंगे। बेक करने के लिए मैंने इसे रख दिया है और हमारी कुकीज़ कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो गई हैं। इंजॉय कीजिए फ्रेंड्स, आज की आपकी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। इसी तरह नई रेसिपी में फिर मिलेंगे। Bye bye, thank you.